अलो ब्रवान दिस अप्रिशेक राहना वेलकम यूवल तो यूर फेर्वेट यूट्यूब चैनल राइजुगेशन राइजुगेशन चैनल पर आप सभी भाई बंदों का अर्दिक स्वागत है शुप रबास सभी मित्रों को और आज के मॉनिंग सेशन में आज के प्रमुक अब प्रमुक्ता से अज करते हैं सेक्षख भरती परिशा 2019-2019 तो चलिए स्टार्ट करते हैं कई इंप्रमुक्ता से एल्टी ग्रेट रिजल्ट आज आने के आसार हैं जी हां कल धरना हुआ था लेकिन एक दिन पहले धरना दे दिया गया था तो आज डिट है इसकी रिजल् इसके बाद है उन्हें तर जाज सक्षख भरती की सुनाई अंतिम दोर में चल रही है आप सबी को पता है जब कभी न यह समापन की और हो जाए अब जब तक सिक्षख मेंत्रों को वकील हैं जितने भी हैं हाइड किये गये हैं वो सारे अपने अपनी धिली प्रसुत करेंग आपका सॉल्व करेंगे आपके चंद्रा सर जो सरकारी वकील है उसके बाद सारा चीज प्रक्रण सॉल्व हो जाएगा इसके बाद सिपाई जो जीडी परिच्छा 11 फरविस से शुरू होगी तो इन सभी के लावा कुछ और प्रमुक न्यूस अपडेट पर हम लोग फोकस क 10-11 सायक बरती मामली में उच्छ नेखी लगनों खंड पीट में बहस जारी है अंतिम दोर में चल रही है सुनवाई सुकुरौ को भी जारी रहेगी यानि कि आज भी जारी रहेगी और आगे देखते हैं इस मामले में सैकड़еля क्या क्याएं द lonely और इनकी होर्प्र वरिष् याचियों की तरफ से वरिष्ट अधिवक्ता डाक्टर एलपी मिस्तरा ने बहस शुरू की है या बहस गुरुआर को भी जारी रहेगी याचियों के वकीलों ने अलग-अलग नियुमों का हवाला देती हुए प्रक्षा होने के बाद रहाज सरकार द्वारा अरता अंक तै कि यह जाने का विरोद किया अधालत में दलील दी गई है कि अगर सरकार को अरता अंक तै करने हैं तो वह परिष्ट करना है तो वह पूर्व में ही प्रिष्ट समान करें तो यह इंपोर्टेंट अपडेट यह सिक्षक बढ़ती से रिलेटेटर थी और इसके लावां जो आप अब लोगों समख्ष पेश करने कोशिश करूंगा तीजी हां यह है और यह कोट नंबर 30 में तो आप सबीक पता है सर्वी सिंगल है केस नंबर हमारे 1188 2019 का पैटिशनर आपके मुहमद रिजवान और अधर्स हैं रस्पॉंडेंट आपके यूपी है यूपी स्टेट है बे दिखा हुआ है 82 2019 सवा दूबजे से तो यह सवा दूबजे का मतलब है कि यह और लंबा घिस सकता है खीचा जाए सकता है इसको क्योंकि वकील उनके कई लेड़ सारे आई चुके हैं आप सभी पता है खरीद करके समयों की बोली लगी है तो पैसे की वैल्यू तो है इसक्ष ज़वान जज है साब यह चलिए अगली न्यूस की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं क्या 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 है अगली न्यूस है तो आज आ सकता है ल्टी ग्रेट स्क्षक बढ़ती का परिणाम और आई टेक्निकल पीसे जो जार सोला का रिजल्ट भी इसी मा संभावित है प्राग्रास से एक खबर है आपकी उत्तर प्रदेश लोग से वायोग फीसे आठ फरवरी को अल्टी ग्रेट स्क्षक बढ़ती परिख्षा का परिणाम घोसित कर सकता है सुक्रवार को आयोग की बैटक होनी है जिसमें परिणाम जारी किये जाने को लेकर निरणे होने के आपकी 2016 का रिजल्ट भी समावगत है कि यह जारी कर सकता है तो आयोग की बैटक होनी है जिसमें परिणाम जारी किये जाने को लेकर निरणे हो सकता है आयोग इसमा आराय टेक्निकल और प्रिणाम भी खोशिक करने के त्यारी में है ल्टी ग्रेट स्रिक्षक भरती के परि wysyव पर होनी है, लेकिन हाला कि आयोग एक साथ सभी विश्यों का प्रिणाम जारी नहीं करेगा, पूरमय अभिरतियों की और आयोग ने बात की जा चूकी कि प्रिणाम 001 एक साथ नहीं बलकि विशयवार जारी किये जाएंगे। शुरुवात में कुछ विश्यों के परिणाम ही घोशित किये जाएंगे, सुत्र को मताबर कुछ विश्यों का परिणाम तयार किया जा चुका है, शुक्रवार को आयोग की बैठक में इस पर निरने लिया जा सकता है, इसके अलावा आयोग इसी माह आराय टेक्निकल और PCS 2016 क चैन परिणाम भी घोशित करने की त्यारी में थे, यह सारी इंपोर्टेंट थी, एल्टी ग्रेट एक्जाम को लेकर और आज बोड़ अप मेंबर्स की सब की मिटिंग होगी, इसके बाद आपका रिजल्ट जो है, सब्जेक्ट वाइस, एक एक सब्जेक्ट का आपका निक हो रहे हैं, उनको बनाने की जुरूरत है, चली अगले अपने न्यूज अपडेट पर देखते हैं, क्या है इसमें, और इसमें सिपाई जीडी भरती परिक्षाई 11 फरुष से, मद्द छेतर में ऑनलाइन परिक्षा में सामिल होंगे, 14.078 लाग परिक्षारती, कर्मचारी चैने आयोग आने की सिपाई भरती जीडी दोजार अठार की ऑनलाइन परिक्षा 11 फरुष से 11 मार्च की बीच होगी, इस परिक्षा में देश भर से कुल 33 लाग परिक्षारती सामिल होंगे, सस्ती मदर शेत के अंतरगा 14,48,200 परिक्षारती परिक्षा देंगे, सस्ती मदर शेत की निदेशक राहूल सचान ने बताए कि परिक्षा 11 से 15 फरुष ए 18 से 19 फरुष योंगे, 21 से 22 फरुष एक से 3 मार्च, 5 से 9 मार्च वह 11 मार्च को परिक्षा सुबर 9 से 10 बज़े, 12 से 2 बज़े और 4 से 5 बज़े तक होगी और ये सारी अपडेट हैं आपके पास परिक्षा केंद्रूं पर कौन-कौन से परिक्षा केंद्र हैं या आप सभी पता टूटल 92 केंद्र हैं आप जी थें चिसमें प्रमुकता से आग्रा है अलिगड़ है और अंगाबाद है वाराण हमारे चैनल पर चैनल पर बने रहने के लिए आप सभी को पता है कि क्या करना है तो चलिए और मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए स्टे ट्यून आन राइड एड्युकेशनल स्टे ब्लेज रेने स्टे मोटिवेटेड गट प्लेसे वाल थेंके सो माच